Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूं आप सभी ITI Diploma डिग्री यानी बी बीटेक स्टूडेंट के लिए। ज़बरदस्त वैकेंसीज है यार। वैकेंसी रिलीज़ की गई है हेलीकॉप्टर फैक्ट्री की तरफ से। इंडिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर या फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का टेंडर लेने वाला डिपार्टमेंट की तरफ से परमानेंट जॉब की अपडेट आई है। परमानेंट जॉब की वैकेंसीज निकाली गई है जो कि ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल सभी ITI Diploma degree student, fresher and experience सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बम्पर भर्ती है, कोई कम वैकेंसीज नहीं है। वैकेंसी भी बहुत अच्छी खासी निकाली गई है। किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन से हेलीकॉप्टर फैक्ट्री, ये कौन सा डिपार्टमेंट है, किस टाइप की जॉब करनी पड़ेगी, कौन सी पोस्ट पर वैकेंसीज है, ए टू जेड प्रोसेस हम बात करेंगे। तो जितने भी ITI Diploma degree B BTech student है, वीडियोस को पूरा कंटिन्यू कीजिएगा क्योंकि मैं ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का फुल प्रोसेस बताऊंगा। क्योंकि आपकी दिक्कत होती है किसी भी बड़ी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में पिछली बार वैकेंसीज आई थी तो फॉर्म ही नहीं अप्लाई हो रहा था। ठीक इसी तरह मारुति सुजुकी का जैसे ही वैकेंसीज निकला तो वेबसाइट क्रैश कर गया। मतलब यही ना, ज़रूरत से ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई कर देते हैं तो लिमिटेड सीट होती है यार, अप्लाई ज़रूर करना। सीट तो अच्छी खासी होती है लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई करते हैं ना, क्योंकि इस तरह का प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, वेबसाइट को क्रैश कर दिया जाता है। तो जैसे ही वीडियोस देखो फॉर्म भरने की पूरी कोशिश करो ताकि आपको दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़े। चलिए आगे बढ़ते हैं, डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले रिक्वेस्टेड, अगर आप अभी तक सक्सेस दिलीप को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और टेलीग्राम चैनल सक्सेस दिलीप का ज्वाइन कर लें। वहाँ पर भी आपको प्रीमियम जॉब्स की अपडेट मिलती रहती है। एंड जो भी कैंडिडेट हैं वीडियोस देख रहे हैं, आप अपना ट्रेड और ब्रांच ज़रूर कमेंट करें हमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले डिपार्टमेंट जान लो कि डिपार्टमेंट कौन सा है ताकि आपको पता चले। तो ये ये है आपका ऑफिशियल वेबसाइट, ये है आपका एम एस यानी कि अपोलो माइक्रो सिस्टम। एक्चुअली में करती क्या है कि गवर्नमेंट के जो भी सारे यहाँ पर आपको मिल जाएगी मेक इन इंडिया। आप देख सकते हैं जो बड़े बड़े एयरक्राफ्ट हो गया या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जो एच ए एल बनाती है, डी आर डी ओ बनवाती है, या फिर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में बड़े बड़े मिसाइल्स बनाए जाते हैं, इस डिपार्टमेंट का अहम योगदान है। क्योंकि मोस्टली जो आपके गुड्स होते हैं, जो प्रीमियम गुड्स हो गया या फिर रॉ मटेरियल हो गया या फिर जो असेंबलिंग का काम किया जाता है रॉ मटेरियल्स के ज़रिए, फॉरेन्स के ज़रिए, वो ये डिपार्टमेंट करती है। इसका टेंडर गवर्नमेंट में लिया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं ये काम हमेशा करती है। लाइक जैसे सकते सकते हैं ये डी आर डी ओ है आपका, भेल में चलते रहता है, ओ एन जी सी हो गया, H A L and N A L, आपको पता है इस तरह का डिपार्टमेंट गवर्नमेंट का है। ये देख सकते हैं ये बी डी एल है, भारत डायनेमिक लिमिटेड, एन टी पी सी, तो इनके क्लाइंट है। इन सब में ये डिपार्टमेंट टोटली गवर्नमेंट में वर्क करती है, जो गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट चलता रहता है। इसरो, तो एक बहुत बड़ी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से, लेकिन है हेलीकॉप्टर की फैक्ट्री। यहीं पर मोस्टली हेलीकॉप्टर की रॉ मटेरियल तैयार किए जाते हैं। जो आपने देखा ना, एच बनाती है, इसरो बनाती है, एक्चुअली वो जाके असेंबल करती है। इनके जो पार्ट्स बनाए जाते हैं ये ये डिपार्टमेंट बनाती है। तो यहीं पर भर्ती निकाली गई है और ज़बरदस्त वैकेंसीज है, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करना। अगर आपका अभी भी डाउट है कि इस तरह के किस तरह डिपार्टमेंट है तो अभी क्या बता सकते हैं, पूरी डिटेल्स मैं बता चुका हूँ। फिर भी कुछ हो रहा हो तो आपके डिपार्टमेंट और आपके दिमाग पे निर्भर करता है, आप एलिजिबल हैं अप्लाई करें, कोई भी पैसा आपको इसमें नहीं लगने वाला है। ओके, ये पूरा डिपार्टमेंट इसी तरह बेस है और मैं ऑफिशियल बता चुका हूँ कि इसमें आपका यहाँ पर टारगेट चलता रहता है। एक्चुअली ITI के स्टूडेंट ही ऐसा कमेंट करेंगे, बी बीटेक के स्टूडेंट हैं उनको पता होता है इस तरह की अपॉर्चुनिटी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब डायरेक्टली हम पोस्ट पर आते हैं। करियर ओपनिंग में देख सकते हैं, मैं साथ साथ ओपन करके बता रहा हूँ इसकी कौन कौन सी वैकेंसीज निकाली गई है, क्योंकि अलग अलग पोस्ट है, अलग अलग वेरिएंट है। सबसे पहले हम आते हैं जो कि पोस्ट है आपका एम्बेडेड इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है। तो इसमें कहीं पर एक्सपीरियंस मांगी जाएगी, कहीं पर नहीं मांगी जाएगी। क्या क्या एलिजिबिलिटी है वो आप जब चेक कर सकते हैं, क्योंकि हर चीज़ बताना पॉसिबल नहीं है। एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे तो सब कुछ पता चल जाएगी। प्रोसेस डिवाइस, ARM processor, ये सब तक की लिनक्स के एंड केल सिलिकॉन की, इस तरह से होता है। प्रोटोकॉल एंट्रेंस लैंग्वेज देखो V H D S L, वेरो सी प्लस प्लस, इस तरह से आनी चाहिए, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। क्वालिफिकेशंस बी बीटेक आपने कर रखी अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है टू से फोर ईयर का, तो नॉर्मली है ये एक्सपीरियंस इतनी होनी चाहिए, सब में एक्सपीरियंस नहीं है, टेंशन मत लेना। नेक्स्ट वैकेंसी है बिजनेस डेवलपमेंट, ये एग्जीक्यूटिव की लेवल की पोस्ट है यार, तो इसमें फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस भी अप्लाई कर सकते हैं। तो एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, अगर आपने बी बीटेक कर रखी है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिटी इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स में रिक्रूटमेंट है, तो सर्टिफाइड नॉलेज होनी चाहिए I P सिक्सटी का। एंड यहाँ पर कोई सा भी ग्रेजुएट कैंडिडेट एलिजिबल है, आप सिंपली ग्रेजुएशन है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। पोजीशन तीन दिखा रहा है, आप अप्लाई करें। एक्सपीरियंस है एक से लेकर दो साल की, यानी कि यहाँ पर मिनिमम एक्सपीरियंस मांगी गई है, बट एक्सपीरियंस तो मांगी गई है यार, ग्रेजुएशन कोई भी चलेगा। नेक्स्ट देख सकते हैं परचेस एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट है, तो ये अच्छी पोस्ट है सभी कैंडिडेट के लिए, फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी खासी पोस्ट है याद, जो भी कैंडिडेट है Diploma डिग्री अप्लाई करना, परचेज एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट है। ये सब कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट में आपकी जॉब लगेगी और इसी में ज़्यादा पोस्ट है, एक और है उसमें ज़्यादा पोस्ट है, इसमें बहुत अच्छी खासी पोस्ट है एग्जीक्यूटिव के लेवल की। और Diploma आपने कर रखी हो या फिर बी बीटेक तो अप्लाई कर सकते हैं। इसी के रिक्रूटमेंट है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस के लिए। देन आपका यहाँ पर ई ए इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसीज एंड मैकेनिकल ब्रांच के लिए वैकेंसीज, यानी कि इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस के कैंडिडेट एंड मैकेनिकल ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं।
अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी अच्छी बात है, बट फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है यहाँ पर अप्लाई करने के लिए। तो ये ज़बरदस्त रिक्रूटमेंट है Diploma बी बीटेक वालों के लिए, अप्लाई करना। कुछ डाउट है तो कमेंट करके आप बेशक बता सकते हैं। नेक्स्ट है हार्डवेयर डिजाइनिंग में रिक्रूटमेंट है। तो हार्डवेयर में डिजाइन में यहाँ पर आपने बीटेक कर रखी हो या फिर आपने Diploma भी कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपकी प्रोडक्शन मैनेजर्स में रिक्रूटमेंट, प्रोडक्शन मैनेजर में रिक्रूटमेंट है तो इसमें लगभग एचआर की ऑपरेटर चाहिए। अब आते हैं ITI की पोस्ट, तो ये है आपकी ऑपरेटर, देख सकते हैं एसएमटी लाइन प्रोग्रामर या फिर ऑपरेटर। तो इसमें ITI के वालों के लिए ज़बरदस्त रिक्रूटमेंट आउट की गई है। वैकेंसीज देखो, एक्सपीरियंस नॉर्मली मांगी गई है आपके पास टू ईयर की जो एक्सपीरियंस है, आपने बीटेक कर रखी हो Diploma तो ही एलिजिबल है, अदरवाइज फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। याद रखना कोई भी ज़रूरी नहीं कि आपके पास एक्सपीरियंस होनी ही चाहिए। आपने ITI इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखी है तो बिल्कुल अप्लाई करें। क्वालिफिकेशंस देख लो, Diploma बीटेक, बीटेक में आपका ईसी या फिर ई, यानी कि Diploma या फिर बीटेक आपने कर रखी हो, Diploma कम्युनिकेशंस में, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशंस में या फिर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखी हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी ये वैकेंसी टोटली कम्युनिकेशन इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ही है। Diploma electrical electronic communications apply कर सकते हैं, अदरवाइज आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अब ITI के स्टूडेंट इसमें इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और इलेक्ट्रिशियन के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप इलेक्ट्रिशियन से ITI कर रखी हो या फिर ITI आपने इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक से कर रखी है तो दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ओके, नॉर्मली यहाँ पर देखो ये फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है, ज़रूरी नहीं है एक्सपीरियंस, बट एक्सपीरियंस रखी गई है, जिनके पास एक्सपीरियंस है उनको प्राथमिकता मिलेगी, प्रेफरेंस मिलेगी। ओके, तो ये रही ITI की पोस्ट। अप्लाई कैसे करना है, इस दिए गए बटन पे क्लिक करके आपको अप्लाई करना होता है। एक दो और पोस्ट है सीएनसी ऑपरेटर के लिए। तो सीएनसी ऑपरेटर में क्या है कि अगर आप टेंथ पास भी हैं, ITI भी पास आउट किए हैं, Diploma पास आउट किए हैं, आपको नॉलेज है सीएनसी ऑपरेटर का, क्योंकि एक साल का एक्सपीरियंस है, आपके पास नॉलेज है तो बेशक आप अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिटी इंजीनियर में मैकेनिकल की पोस्ट है तो यहाँ पर Diploma या फिर बीटेक में कर रखी है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। डिफेंस एरोस्पेस, तो ये बिल्कुल एरोस्पेस की ही रिक्रूटमेंट है। अप्लाई करने के लिए लिंक पर क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स फिल करनी होगी, आपकी पर्सनल डिटेल्स। यहाँ पर सबसे बड़ी बात ये आपको रिज्यूमे सीवी आपको यहाँ पर अपलोड करनी है, देन सेंड बटन पे क्लिक करना होगा। याद रखना सब कुछ तो आप फिलअप कर सकते हैं, रिज्यूमे हेडलाइन क्या है, टोटल एक्सपीरियंस है कि नहीं है, फ्रेशर्स हैं, प्रेजेंट लोकेशंस वगैरह सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपके पास कौन-कौन से स्किल्स है, नहीं है तो आप जो भी आपके पास नॉलेज है इलेक्ट्रिशियन की वगैरह आप दे देना, करंट इंडस्ट्री जो भी आपकी है, Diploma ग्रेजुएशन कर रखी हो, सारी चीज़ें यहाँ पर फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर चूज फाइल करके अपना सीवी ज़रूर अपलोड करना ध्यान रहे। ओके गाइस, तो ये रही आपकी एप्लीकेशन का प्रोसेस और ये है आपकी बड़ी डिपार्टमेंट। कुछ डाउट है तो बेशक कमेंट कर सकते हैं। वैकेंसी रिलीज़ की गई है, जितने भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे, जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होंगे, काफ़ी बड़ी डिपार्टमेंट है तो मौका मत छोड़ना अगर आपको शॉर्टलिस्ट में नाम आ जाता है तो। ओके, तो होपफुली गाइस यही बतानी थी। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। कुछ डाउट हो रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।